यू तो हर कोई आस्मान की बुलंदी पर पहुँचना चाहता है, उड़ना चाहता है, मगर कुछ ही लोग होते हैं जो अपने ख्वावु को पंखते पाते हैं एडविंचर और स्पोर्ट्स की दुनिया से तालुक रखने वाले परिदबाद स्मार्ट सिटी से जाने माने उद्योगपती प्रवीन मोहन्ती ने स्काइड डाइविंग के रोमांच का आनंद लिया आस्मायन की बुलंदी को छुआ और अपने जीवन में एक नया अनुभव प्राप्त किया प्रवीन मोहन्ती ने बताया कि लगभग 6 साल पहले मई 2015 में उन्होंने USA सान प्रांसेसको में हवा से बाते करते हुए धर्ती की खुबसूरती में हारते हुए स्काइड डाइविंग की दुनिया में एक अनुठा सफर तै किया उन्होंने बताया कि लगभग 2000 मीटर की उचाई से उन्होंने जंप किया तो लगा जैसे उन्होंने पंक लग गए हुँ उन्होंने अपना अनुभव सांझा करते हुए बताया कि स्काइड डाइविंग के लिए प्लेन का डोर खुलते ही जंप करने की बारी आई तो मैं पहले काफी नर्वस महसूस कर रहा था लेकिन जैसे ही फोकस करते हुए मैंने जंप की तो सब कुछ काफी स्मूध था काफी रिलेक्सिंग और लगा कि जैसे अब बस उरना है और हवा से बाते करने का वक्त है उन्होंने बताया कि स्काइडाइविंग का पूरा प्रोसेस लगभग आधी घंटे का होता है जिसमें 10 मिनट की ट्रेनिंग, 15 मिनट में लिफ्टिंग और 5 मिनट में जंप और तयारी का वक्त शामिल है उन्होंने बताया कि स्काइडाइविंग रोमान से भर देने वाला अनभव होता है अब भी मैं जब स्काइडाइविंग की फोटो या विडियो देखता हूँ तो मेरा मन रोमान चित्खोडता है अब भी मैं जब स्काइडाइविंग रोमान चित्खोडता है अब भी मैं जब स्काइडाइविंग रोमान चित्खोडता है